हेलो प्यारे बच्चे कैसे हैं आप मैं सबसे पहले ये वीडियो किसके लिए बनाये जा रहा है मैं ये बता दू ताकि आपका वक्त खराब ना हो मुझे पता है आप बहुत मन लगा के पढ़ रहे होंगे अभी ये वीडियो है become semester 5 honors के लिए ये वीडियो है semester 5 honors के लिए ठीक है सर semester 5 honors के लिए जो वीडियो है और subject कौन सा है सर इसके अंदर हम बात करेंगे management account की सर बड़ा ही छोटा सा chapter है subject है लेकिन कुछ lengthy chapter है वो तो management account कैसे पढ़ना चाहिए नहीं पढ़ना चाहिए वो मैं सारी बाते बता दूँ ये आपका unit में divided है आपका unit 1 unit 2 unit 3 और unit 4 और unit 5 सबसे पहला unit जो है न सर वो है आपका theory का जिसे मैं कभी भी recommendation नहीं करता कि starting में पढ़िये बोर हो जाईएगा necessary क्यूंकि बच्चा जब पढ़ता है न तो पहला chapter ही खोल के देखता है और पहला chapter में बोरियत आ जाती है तो मैं मना करूँगा पहला chapter मत करिये एक्जाम में question आएंगे बिल्कुल आएंगे इसमें सो question आएंगे आपके 15 नमबर के लेकिन मैं मना करूँगा इसको मत पढ़िये एक्जाम टाइम पर पढ़ियेगा सर दूसरा है marginal costing सर बिल्कुल सही जगह पर unit है दूसरे नमबर पर यही करना चाहिए हाला कि इसको दो chapter मिलाके एक unit बनाये गया है एक absorption के नाम से है एक marginal जिसे PVR कहते हैं जिसको हम क्या बोलते हैं सर PVR profit volume ratio सर अभी मैं YouTube के उपर डेली बेसिस पर वीडियो डालना चालू करूंगा management वाले बच्चों के लिए और यूट्यूब पे PVR सिर्फ एक ही चप्टर नहीं हुआ है एक ही चप्टर हुआ है तो मैं इसके लिए अब मैंने कोसिस कर रहा हूं क्योंकि बड़े सारे वीडियो है income tax है मेरे पास बहुत सारे सब्जिक्ट से तो मैं पूरा वीडियो डालने की कोसिस करूंगा और जो मैं वीडियो बना रहा हूं कुछ बच्चे नोट्स के लिए पूछ रहे हैं तो नोट्स में नोट्स सेक्षिन में डाल रहा हूं बाकि बुक आपका बहुत फेमस बुक मैं अरोडा को फॉलो मैं करता हूं और उसी बुक से सारे कोश्चन में करवा रहा हूं तो आप भुक भी खरी सकते नियरवाई जैसे भी होगा यह वाला चेप्टर आपका मार्जिनल कॉस्टिंग है तो है यह मांन के चलिंग आपको पांस दिन में खतम कर लेना चाहिए तो पांस दिन में खतम नंबर वन पर आपको यह चप्टर करना है नंबर टू पर यूनिट नंबर फोर उठाईए क्योंकि कई बार क्या होता है हमने यूनिट वन उठा लिया वह सारत थियूरी का है पढ़ते यार क्या है चैस स्लेवर्ण क्या है सब्जेक्ट ही खराब हो जाते हैं तो हम इतने दि या किसी से help का मतलब यही है कि आपको एक रास्ता बता दे पढ़ना तो आपने एक रास्ता बता दे पहले यह करो फिर यह करो बच्चा गया करता है यूनित उठाया यह यह पढ़ना चले पागल है यह क्या है यार कुछ समझ नहीं आ रहा तो सबसे पहले यह करना है नंबर यूनित कर लिया वैसे ही पास हो गया वो कोई रोकी नहीं सकता सर कितना टाइम लगेगा सर इसमें तो लगेगा टाइम आपका इसमें टाइम मान के चलिए आप 10 दिन प्लस लग जाएंगे आपके इसकी वीडियो मैंने अभी नहीं डाला है हाँ जो बच्चे अप्लिकेशन या फिर मेरे से ऑफलाइन पढ़ रहे हैं उनका ये यूनित हो चुका है ये यूनित भी कंप्लीट हो चुका है अभी यूटुब पे ये भी नहीं कंप्लीट हुआ इस बाद का मुझे बहुत द ये डिसीजन मेकिंग है कुशन जरूर आएगा पंदर नंबर का इसमें लास्ट वाला जो यूनित है ना इसके अंदर बड़ा कम समय लगेगा सर इसके अंदर समय आपका मान लो तीन दिन और सर इस वाले यूनित में मान लो आप पांस दिन तो अगर देखा जाए तो सर इ पलताने की कुशिस कर रहे हो हो सीक्वेंसिंग परने की मैं बताता बनातानी कोशिस कर रहा हूं करें पहले कौन सा चेप्टर आपको पढणा है पहले आपको और नार इस सबसें देखेंगे अнихटीघ्टे है मैं YouTube पे अब regular basis पे वीडियो डालने वाला हूँ regular class मैंने start कर दी है regular basis पे वीडियो डालूँगा मैं आप सभी के लिए और सर जो application पर बच्चे पढ़ रहे हैं या offline पढ़ रहे हैं उनका मैंने ये सर एप्लिकेशन में और YouTube पे क्या फरक है तो मैं बोलूँगा मैं एक रती भर भी फरक नहीं छोड़ता application और YouTube में तो कोई फाइदा नहीं है इसका पूछने का फिर भी कुछ तो फरक होगा सर बच्चे पढ़ रहे हैं आपसे तो फरक इतना ही रखता हूं मैं एप्लिकेशन पर लाइब सेशन होता है जिसमें आप वन्टू कम्निकेट करके डाउट भी पूछ सकते हैं दूसरा वहां पर टेस्ट होगा दूसरा वहां पर डाउट सेशन ले लिए जाएंगे बस यह फरक है जो की मेजर है एक तरीके दो बहुत बड़ी बात है कि अगर जो चीजे 2 गंटे में होता है अगर मैं वीडियो रिकार्ड करूं तो वह चीजे 20 मिनट में हो सकता है क्योंकि जो रिकॉर्ड कर रहा हूं उसमें तो मैंने फटा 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 content to the point और जो बच्चा पढ़ने वाला उनको उसी में मजा आने वाला है आपका कमेंट के पिंग में जाइए वहां पर कस्टमर के नंबर वाटसएप नंबर और सारे कूर्स के लिंक वगएरा मैं दे दूँ और बहुत नॉमिनल होता है हमारी प्राइज ऐसे नहीं होते कि 15 रुपे प्राइज है वह यह मुझे भी पता है कि पैसे अभी इस टाइ और रुपे दे दें फीस पास भी नहीं हो कैसे पढ़ाएंगे नहीं पढ़ाएंगे तो यह बड़ी कोशन होती है तो मैं इतनी फीस लेता हूं जितनी मैं एक मूवी देख लो बस आपको दुख ना हो बिल्कुल भी और वैलिडिटी मैं आपको पूरा दे देता हूं कि भ सब कुछ मता देंगे वह बाकी सर सारी बाते मैं सिंपल सी बात करूं यूटूब और अप्लिकेशन पर फरक नहीं होता सिर्फ मेरा था स्ट्रेटीजी कैसा बनाया जाए किस तरीके से पढ़ा जाए बस मैं को यह बताना चाहता था होपुली आपको समझ में आ रहा होगा मैंनेजमेंट की तो देखो लगता डाल रहा हूँ होपुली आपको यह भी समझ में आ रहा होगा मिलते हैं हम इसी तरीके से किसी नेक्ट वीडियो के अंदर अपने दोस्तों को शेयर करिए क्योंकि काफी सारे बच्चे मैं देखता हूं चैनल के उपर आते तो हैं वीडि पढ़ाई जाएं मुझे 1,000,000,000 बच्चों से मतलब नहीं है मुझे एक बच्चे से भी मतलब है तो यानि कहने का मतलब क्या है सर के सभी बच्चे मेरे लिए इनपॉर्टेस से एक बच्चा इपढ़ रहा है तो नहीं तो मैं देखता क्या व्यूज कम आ रहे हैं छोड़ class classes मैं डाल रहा हूं तो मेरा purpose यह है कि कुछ लोगों का भला हो जाए तो मिलते हैं इसी तरीके से next video में thank you so much और friend को जरूर बताईए आप और अगला हम आपके जो theory के subject है उसके उपर भी हम कुछ सोच रहें कि important questions at least यहां पर बता दिया जाए आप उसको prepare कर पाओ कहां से prepare करना है तो take care बच्चो अच्छे से पढ़िए मन लगा के पढ़िए और इसके लिए preparation करिए note करिए और लिख के पढ़िए आप